नमस्कार, मैं कुंदन आप सभी का आपके चैनल साहित्य गंगा में पुनः एक बार स्वागत करता हूं। आज हम प्रस्तुत हुए हैं भारतेंदु जी का निबंध भारतवर्षोन्नति कैसे हो सकती है लेकर के, और हम इस निबंध का सारांश, भाषा शैली और इस निबंध में प्रयुक्त हुई सूक्तियों को देखेंगे। तो आइए इस निबंध से संबंधित कुछ तथ्यों को पहले देखते हैं। भारतवर्षोन्नति कैसे हो सकती है, यह निबंध एक सांस्कृतिक निबंध है और भारतेंदु जी ने इस निबंध का व्याख्यान बलिया के ददरी मेले में दिया था। ददरी मेला भारत का दूसरा सबसे बड़ा मवेशी मेला है और यह एक महीने तक चलता है। इसी मेले में सांस्कृतिक कार्यक्रम भी होते हैं और उसी सांस्कृतिक कार्यक्रम में भारतेंदु जी ने आर्य देशोपकारिणी सभा में यह व्याख्यान दिया था, इसलिए इसे बलिया का व्याख्यान के नाम से भी जाना जाता है। और भारतेंदु जी का बलिया व्याख्यान दिसंबर अठारह सौ चौरासी में हुआ है। आइए अब इस निबंध के सारांश की तरफ चलते हैं। भारतेंदु जी ने इस निबंध में भारतवर्ष के उन्नति के अवरोधों पर पहले प्रकाश डाला है, उसके बाद उसके समाधान की भी बात करते हैं। भारतेंदु जी सबसे पहले भारतवर्ष की समस्या का जड़ आलस बताते हैं और उस पर प्रकाश डालते हुए कहते हैं कि आज बड़े आनंद का दिन है कि छोटे से नगर बलिया में हम इतने मनुष्यों को एक बड़े उत्साह से एक स्थान पर देखते हैं। इस अभागे आलसी देश में जो कुछ हो जाए वही बहुत है। बनारस ऐसे ऐसे बड़े नगरों में जहाँ कुछ नहीं होता तो हम यह न कहेंगे कि बलिया में जो कुछ हमने देखा वह बहुत ही प्रशंसा के योग्य है। इस उत्साह का मूल कारण जो हमने खोजा तो प्रकट हो गया कि इस देश के भाग्य से आजकल यहाँ सारा समाज ही ऐसा एकत्र है। रॉबर्ट साहब बहादुर ऐसे कलेक्टर जहाँ हो वहाँ क्यों ना ऐसा समाज हो। जिस देश और काल में ईश्वर ने अकबर को उत्पन्न किया था उसी में अबुल फजल, बीरबल, टोडरमल को भी उत्पन्न किया। यहाँ रॉबर्ट साहब अकबर हैं तो मुंशी चतुर्भुज सहाय, मुंशी बिहारी लाल साहब आदि अबुल फजल और टोडरमल हैं। हमारे हिंदुस्तानी लोग तो रेल की गाड़ी हैं, यद्यपि फर्स्ट क्लास, सेकेंड क्लास आदि गाड़ी बहुत अच्छी अच्छी और बड़े बड़े महसूल की इस ट्रेन में लगी है, पर बिना इंजन सब नहीं चल सकती। वैसे ही हिंदुस्तानी लोगों को कोई चलाने वाला हो तो ये क्या नहीं कर सकते। इनसे इतना कह दीजिए, काच उपसाध ही रहा बलवाना। फिर देखिए हनुमान जी को अपना बल कैसे याद आता है। सो बल कौन याद दिलावे, या हिंदुस्तानी राजे महाराजे नवाब रईस या हाकिम।
राजे महाराजे को अपनी पूजा भोजन झूठी गप से छुट्टी नहीं, हाकिमों को तो कुछ सर्कस का काम घर घेरे रहता है। यानी भारतेंदु जी का इसके ऊपर फोकस हो जाता है फिर कि भारतीयों को इस बात की आवश्यकता है कि कोई उन्हें उनके बल और पौरुष का स्मरण कराए और उनसे कहे कि कर्तव्य मार्ग पर आगे बढ़ो, मौन साधे क्यों खड़े हो। इसके बाद उन्हें अपने बल और शक्ति का स्मरण उसी प्रकार हो आएगा जिस प्रकार जामवंत द्वारा याद दिलाए जाने पर हनुमान जी को अपने बल और शक्ति का स्मरण हो आया था। समस्या तो सही नेतृत्व की है, इसलिए भारतीयों को ऐसे नेता की आवश्यकता है जो उनके बल और पौरुष का स्मरण कराकर उन्हें कर्तव्य मार्ग की ओर अग्रसर करे। फिर भारतेंदु जी तीन मेढक की कहानी बताते हैं कि तीन मेढक एक के ऊपर एक बैठे थे। ऊपर वाले ने कहा जौक सौक, बीच वाला बोला गम सम, सबके नीचे वाला पुकारा गए हम। सो हिंदुस्तान की प्रजा की दशा यही है, गए हम। पहले भी जब आर्य लोग हिंदुस्तान में आकर बसे थे, राजा और ब्राह्मणों के जिम्मे यह काम था कि देश में नाना प्रकार की विद्या और नीति फैलावे, और अब भी ये लोग चाहे तो हिंदुस्तान प्रतिदिन क्या प्रति क्षण बढ़े, पर इन्हीं लोगों के निकम्मेपन ने घेर रखा है। फिर भारतेंदु जी कहते हैं, हम नहीं समझते कि इनको लाज क्यों नहीं आती, और उस समय में जबकि इनके पुरुषों के पास कोई सामान नहीं था, तब उन लोगों ने जंगल में पत्ते और मिट्टी की कुटियों में बैठकर बांस की नालियों से जो तारा ग्रह आदि बेध करके उनकी गति लिखी है, वह ऐसी ठीक है कि 16 लाख रुपए की लागत की विलायत में जो दूरबीन बनी है, उनसे उन ग्रहों को भेद करने में भी वही गति ठीक आती है। और जब इस काल में हम लोगों को अंग्रेजी विद्या के और जनता की उन्नति से लाखों पुस्तकें और हजारों यंत्र तैयार हैं, तब हम लोग निरी चुंगी की कतवार फेंकने की गाड़ी बन रहे हैं। इसके बाद इस निबंध में भारतेंदु जी इंग्लैंड से सीख लेने की नसीहत भी देते हैं और कहते हैं कि भगवान कहते हैं कि पहले तो मनुष्य जन्म ही बड़ा दुर्लभ है, सो मिला, और उस पर गुरु की कृपा और उस पर मेरी अनुकूलता, इतना सामान पाकर भी जो मनुष्य इस संसार सागर के पार न जाए उसको आत्महत्यारा कहना चाहिए। वही दशा इस समय हिंदुस्तान की है। अंग्रेजों के राज्य में सब प्रकार का सामान पाकर, अवसर पाकर भी हम लोग जो इस समय उन्नति न करें तो हमारे केवल अभाग्य और परमेश्वर का कोप ही है। भारतेंदु जी कहते हैं कि बहुत लोग यह कहेंगे कि हमको पेट के धंधे के मारे छुट्टी ही नहीं है रहती, बाबा हम क्या उन्नति करें। फिर भारतेंदु जी इंग्लैंड से सीख लेने की नसीहत देते हैं और कहते हैं कि इंग्लैंड का पेट भी कभी यूं ही खाली था, उसने एक हाथ से अपना पेट भरा, दूसरे हाथ से उन्नति के कांटों को साफ किया। क्या इंग्लैंड में किसान, खेत वाले, गाड़ीवान, मजदूर, कोचवान आदि नहीं है? किसी देश में भी सभी पेट भरे हुए नहीं होते, किंतु वे लोग जहां खेत जोते बोते हैं वहीं उसके साथ यह भी सोचते हैं कि ऐसी कौन नई कल एवं मसाला बनावे जिसमें इस खेत में आगे से दूना अन्न उपजे। बिलायत में गाड़ी के कोचवान भी अखबार पढ़ते हैं। जब मालिक उतरकर किसी दोस्त के यहाँ गया, उसी समय कोचवान ने गद्दी के नीचे से अखबार निकाला। यहाँ उतनी देर कोचवान हुक्का पिएगा एवं गप करेगा, सो गप भी निकम्मी। वहां के लोग गप में देश के प्रबंध छांटते हैं। सिद्धांत यह कि वहां के लोगों का यह सिद्धांत है कि एक छिन भी व्यर्थ न जाए। आलस यहाँ इतनी बढ़ गई कि मलुक दास ने दोहा बना डाला, अचकर करे न चाकरी, पंछी करे न काम, दास मलुका कही गए सबके दाता राम। इसके बाद भारतेंदु जी बहुत सारे उदाहरणों के द्वारा सिखाने का प्रयास करते हैं और कहते हैं कि भाइयों, राजा महाराजों का मुंह मत देखो, मत यह आशा रखो कि पंडित जी कथा में ऐसा उपाय बतलावेंगे कि देश का रुपया और बुद्धि बढ़े। तुम आप ही कमर कसो, आलस छोड़ो। इसके बाद भारतेंदु जी पहले धर्म की उन्नति पर प्रकाश डालते हैं और कहते हैं कि अब यह प्रश्न होगा कि भाई हम तो जानते ही नहीं कि उन्नति और सुधारना किस चिड़िया का नाम है, किसको अच्छा समझे, क्या लें क्या छोड़े। भारतेंदु जी आगे कहते हैं कि इससे सबके पहले धर्म की ही उन्नति करनी उचित है। देखो, अंग्रेजों की धर्म नीति राजनीति परस्पर मिली है, इससे उनकी दिन दुनी कैसे उन्नति है। दो एक मिसाल सुनो, यदि तुम्हारा बलिया का मेला और यहाँ स्थान क्यों बनाया गया है, जिसमें जो लोग कभी आपस में नहीं मिलते, दस दस पांच पांच कोस से वे लोग एक जगह एकत्र होकर आपस में मिले। एकादशी का व्रत क्यों रखा है, जिसमें महीने में दो एक उपवास से शरीर शुद्ध हो जाए। गंगा जी नहाने जाते हैं तो पहले पानी सिर पर चढ़ाकर तब पैर पर डालने का विधान क्यों है, जिसमें तलुए से गर्मी सिर में चढ़कर विकार न उत्पन्न करे। दिवाली इसी हेतु है कि इसी बहाने साल भर में एक बेर तो सफाई हो जाए। होली इसी हेतु है कि बसंत की बिगड़ी हवा स्थान स्थान पर अग्नि जलने से स्वच्छ हो जाए। यही त्योहार ही तुम्हारी म्यूनिसिपालिटी है। ऐसे ही सब पर्व, सब तीर्थ, व्रत आदि में कोई हिकमत है। उन लोगों ने धर्म नीति और समाज नीति को दूध पानी की भांति मिला दिया है। खराबी जो बीच में भई है वह यह है कि उन लोगों ने ये धर्म क्यों मानने लिखे थे, इसका लोगों ने मतलब नहीं समझा और इन बातों को वास्तविक धर्म मान लिया।
ये सब तो समाज धर्म है जो देश काल के अनुसार शोधे और बदले जा सकते हैं। बहुत सी बातें जो समाज विरुद्ध मानी जाती है, किंतु धर्मशास्त्रों में जिनका विधान है उनको चलाइए। इसके बाद भारतेंदु जी सामाजिक कुरीतियों को दूर करने का संदेश देते हैं और कहते हैं कि धर्मशास्त्रों में जिनका विधान है उनको चलाइए, जैसा जहाज का सफर, विधवा विवाह आदि। लड़कों को छोटेपन ही में ब्याह करके उनका बल आयुष सब मत घटाइए। आप उनके माँ बाप हैं या शत्रु हैं, नून तेल लकड़ी की फिक्र करने की बुद्धि सीख लेने दीजिए, तब उनका पैर काठ में डालिए। कुलीन प्रथा, बहु विवाह आदि को दूर कीजिए। लड़कियों को भी पढ़ाइए, किंतु इस चाल से नहीं जैसे आजकल पढ़ाई जाती हैं, जिससे उपकार के बदले बुराई होती है। ऐसी चाल से उनको शिक्षा दीजिए कि वह अपना देश और कुल धर्म सीखें, पति की भक्ति करें और लड़कों को सहज में शिक्षा दें। इसके बाद भारतेंदु जी इस निबंध में जाति धर्म संप्रदाय का मतभेद मिटाने की बात करते हैं। भारतेंदु जी कहते हैं कि वैष्णव शास्त्र इत्यादि नाना प्रकार के मत के लोग आपस का बैर छोड़ दें, यह समय इन झगड़ों का नहीं। हिंदू, जैन, मुसलमान सब आपस में मिलिए, जाति में कोई चाहे ऊंचा हो चाहे नीचा हो, सबका आदर कीजिए, जो जिस योग्य हो उसे वैसा मानिए। छोटी जाति के लोगों का तिरस्कार करके उनका जी मत तोड़िए, सब लोग आपस में मिलिए। मुसलमान भाइयों को भी उचित है कि इस हिंदुस्तान में बसकर वे लोग हिंदुओं को नीचा समझना छोड़ दें, ठीक भाइयों की भांति हिंदुओं से बर्ताव करे, ऐसी बात जो हिंदुओं का जी दुखाने वाली हो न करे। घर में आग लगे, सब जिठानी देवरानी को आपस का डाह छोड़कर एक समय वह आग बुझानी चाहिए। जो बात हिंदुओं को नहीं मयसर है वह धर्म के प्रभाव से मुसलमानों को सहज प्राप्त है। उनमें जाति नहीं, खाने पीने में चौक चूल्हा नहीं, विलायत जाने में रोक टोक नहीं, फिर भी बड़े ही सोच की बात है कि मुसलमानों ने अभी तक अपनी दशा कुछ नहीं सुधारी। अभी तक तो बहुतों को यही ज्ञात है कि दिल्ली लखनऊ की बादशाहत कायम है, यारो वो दिन गए। अब आलस हठधर्मी यह सब छोड़ो, चलो हिंदुओं के साथ तुम भी दौड़ो, एक एक दो होंगे, पुरानी बातें दूर करो। फिर भारतेंदु जी आगे कहते हैं, भाई हिंदुओं तुम भी मत मतांतरों का आग्रह छोड़ो, आपस में प्रेम बढ़ाओ, इस महामंत्र का जप करो। जो हिंदुस्तान में रहे चाहे किसी जाति किसी रंग का क्यों न हो, वह हिंदू है, हिंदू की सहायता करो। बंगाली, मराठा, पंजाबी, मद्रासी, वैदिक, जैन, ब्राह्मणों, मुसलमान सब एक का हाथ एक पकड़ो। इसके बाद भारतेंदु जी इस निबंध में पेंशन, वजीफा, नौकरी का लालच छोड़कर स्वरोजगार पर जोर देने की बात करते हैं और इसमें कहते हैं कि कारीगरी जिसमें तुम्हारे यहाँ बढ़े, तुम्हारा रुपया तुम्हारे ही देश में रहे, वह करो। देखो जैसे हजार धारा होकर गंगा समुद्र में मिली है, वैसे ही तुम्हारी लक्ष्मी हजार तरह से इंग्लैंड, फारसीस, जर्मनी, अमेरिका को जाती है। दिया सलाई ऐसी तुच्छ वस्तु भी वहीं से आती है। जरा अपने ही को देखो, तुम जिस मार्किन की धोती पहने हो वह अमेरिका की बनी है, जिस लकलाट का तुम्हारा अंगा है वह इंग्लैंड का है। फ्रांसीस की बनी कंघी से तुम सिर झाड़ते हो और जर्मन की बनी चर्बी की बत्ती तुम्हारे सामने जल रही है। यह तो वही मसल हुई कि बेफिक्रे मंगनी का कपड़ा पहनकर किसी महफिल में गए। कपड़े को पहचान कर एक ने कहा, अजी अगा तो फलाने का है। दूसरा बोला, अजी टोपी भी फलाने की है। तो उन्होंने हंसकर जवाब दिया कि घर की तो मूछे ही मूछे हैं। हाय अफसोस, तुम ऐसे हो गए कि अपने नीच की काम की वस्तु भी नहीं बना सकते। इसके बाद अंत में भारतेंदु जी परदेसी वस्तु और परदेसी भाषा का भरोसा न करने का संदेश देते हैं और कहते हैं, भाइयों अब तो नींद से चौंको, अपने देश की सब प्रकार उन्नति करो, जिसमें तुम्हारी भलाई हो वैसे ही किताब पढ़ो, वैसे ही खेल खेलो, वैसे ही बातचीत करो। परदेसी वस्तु और परदेसी भाषा का भरोसा मत रखो, अपने देश में अपनी भाषा में उन्नति करो। इस प्रकार यह निबंध यहाँ पर समाप्त हो जाता है। अब हम इस निबंध के भाषा शैली पर संक्षिप्त रूप से प्रकाश डालते हैं। इस निबंध की जो भाषा है वह सरल एवं प्रवाहपूर्ण है। लेखक ने भारतीयों के आत्मगौरव को जागृत करने के लिए प्रभावशाली व्यंगों का भी प्रयोग किया है। मुहावरों के प्रयोग से भाषा में यहाँ प्रवाह उत्पन्न हुआ है। इस निबंध में भारतेंदु जी की विचारात्मक शैली का परिचय मिलता है। भारतेंदु जी ने कुछ सूक्ति परक वाक्यों का भी संदर्भ दिया है। इस निबंध में कुछ सूक्ति परक वाक्य भी भारतेंदु जी ने प्रयोग किया है, हम उनको भी एक बार देखते हैं। पहला है, हमारे हिंदुस्तानी लोग तो रेल की गाड़ी हैं। इस सूक्ति परक वाक्य में भारतेंदु जी ने भारतीयों को रेलगाड़ी की संज्ञा दी है, क्योंकि जैसे रेलगाड़ी बिना इंजन के नहीं चलती, वैसे ही भारतीयों को भी प्रत्येक कार्य को पूरा करने के लिए एक कुशल नेतृत्व की आवश्यकता होती है। वे स्वयं कुछ नहीं कर सकते, उन्हें कोई जगाने वाला, उत्साहित करने वाला या मार्ग दिखाने वाला तो मिलना ही चाहिए। भारतीयों को अपना काम स्वयं करने के लिए आत्मविश्वास और दृढ़ इच्छा शक्ति पैदा करनी ही होगी, क्योंकि काम करने की प्रेरणा हृदय की गहराइयों से ही उत्पन्न होता है। फिर एक सूक्ति भारतेंदु जी ने प्रयोग किया है, जापानी टट्टुओं को हाँफते हुए दौड़ते देख कर के भी लाज नहीं आती। इसका तात्पर्य यह है कि उन्नति की दौड़ में सभी देशों के नागरिक घोड़ों की भांति तीव्र गति से दौड़ रहे हैं।
जापान के निवासी शारीरिक शक्ति में अन्य देशवासियों की अपेक्षा कमजोर समझे जाते हैं, इसलिए भारतेंदु जी यहाँ जापानियों को टट्टू की संज्ञा दे रहे हैं। जापानी आलस्य में विश्वास नहीं करते, वे अपने कर्तव्य के प्रति पूर्ण रूप से सजग हैं तथा अपनी शारीरिक दुर्बलता को उन्नति के मार्ग में बाधा नहीं बनने देते हैं। आशा यह है कि भारतीयों को जापानियों से प्रेरणा लेनी चाहिए। इसके बाद एक सूक्ति है, इंग्लैंड का पेट भी कभी यूं ही खाली था, उसने एक हाथ से अपना पेट भरा, दूसरे हाथ से उन्नति के कांटों को साफ किया। इसके द्वारा भारतेंदु जी प्रारंभ में इंग्लैंड की निर्धनतापूर्ण स्थिति एवं उसको दूर करने हेतु वहां के निवासियों के कर्मठतापूर्ण प्रयासों को स्पष्ट करते हैं। फिर अगली सूक्ति है, सब उन्नतियों का मूल धर्म है। इसके द्वारा भारतेंदु जी का यह मानना है कि सर्वप्रथम हमें धर्म की उन्नति करनी चाहिए, क्योंकि धर्म की उन्नति होने पर सभी प्रकार की उन्नति स्वतः होने लगती है। इसलिए कहा गया है कि धर्मो रक्षति रक्षितः, अर्थात जिस धर्म की हम रक्षा करते हैं वही धर्म हमारी रक्षा करता है। किसी भी देश की उन्नति तभी संभव है जब उस देश के रहने वालों में धर्म के अनुसार आचरण करने की प्रवृत्ति का विकास हो। धर्म का अर्थ उस आचरण से है जो समाज अथवा राष्ट्र के कल्याण को ध्यान में रखकर किया गया हो। फिर अंतिम सूक्ति, परदेशी वस्तु और परदेशी भाषा का भरोसा मत रखो। इसके द्वारा भारतेंदु जी यह संदेश देना चाहते हैं कि भारतवासियों को विदेशी वस्तुओं एवं विदेशी भाषा को त्याग कर स्वदेशी वस्तुओं तथा स्वदेशी भाषा को अपनानी चाहिए, क्योंकि अपनी भाषा के अभाव में हम एक दूसरे की भावनाओं को नहीं समझ सकते और नहीं अपने विचारों का आदान प्रदान कर सकते हैं। अतः ऐसी परिस्थिति में विकास होना असंभव प्रतीत होता है। तो साथियों, इस प्रकार से इस निबंध में आई हुई कुछ ये महत्वपूर्ण सूक्तियां थीं। अब यह निबंध भारतवर्षोन्नति कैसे हो सकती है यहाँ पर समाप्त होता है। यदि आपको यह प्रस्तुति अच्छी लगी हो तो आप इस video को लाइक करना न भूलें और साथ में इस video को अपने साथियों और सहपाठियों के साथ शेयर करना भी न भूलें। आपका लाइक करना ही हमारे मनोबल को बढ़ाता है। यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो आपसे यह आग्रह करेंगे कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब करना भी न भूलें। साहित्य गंगा पर कहानी, निबंध, कविता आदि से संबंधित बहुत सारे video उपलब्ध हैं। आप चाहें तो प्लेलिस्ट में जाकर के देख सकते हैं। इन्हीं बातों के साथ हम अपनी वाणी को विराम देते हैं। हम फिर मिलेंगे किसी नए पाठ के साथ। तब तक के लिए जय हिंदी, जय भारत। आपका दिन शुभ हो।